यूपी चुनाव के नज़दीक आते ही इधर उधर का खेल शुरू हो चुका है। कैबिनेट मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य के इस्तीफे के बाद योगी सरकार के एक और मंत्री दारा सिंह चौहान ने भी अपना इस्तीफा सौंप दिया है। इसी बीच उन्होंने सपा प्रमुख अखिलेश यादव से मुलाकात की। इससे यह तय माना जा रहा है कि उनकी एंट्री अब सपा में हो सकती है। वहीं जहां बीजेपी से इस्तीफों की झड़ी लग रही है, वहीं दूसरी ओर बीजेपी में आने का सिलसिला भी जारी है। बीजेपी ने काउंटर अटैक करते हुए अब मुलायम के समधी और फिरोजाबाद सिरसागंज सीट से विधायक हरिओम यादव को अपनी तरफ शामिल किया है। हरिओम यादव के अलावा आज बीजेपी ने सहारनपुर जनपद के बेहट से congress विधायक नरेश सैनी और सपा के पूर्व विधायक धर्मपाल यादव को भी अपनी तरफ शामिल किया है। बात करें हरिओम यादव की तो वो सिरसागंज सीट से विधायक हैं। वो फिलहाल समाजवादी पार्टी से निलंबित रहे हैं। हरिओम यादव को पिछले साल फरवरी 2021 में सपा से छह साल के लिए निष्कासित कर दिया गया था। उन पर पार्टी लाइन से हटकर पार्टी विरोधी गतिविधियां करने का आरोप लगा था। वहीं भाजपा से भागी हुए स्वामी प्रसाद मौर्य को एक बार फिर से झटका लगा है। उनको एमपी एमएलए कोर्ट ने गिरफ्तारी वारंट जारी किया है, जिसमें उनको 24 जनवरी तक कोर्ट में पेश होना होगा। स्वामी प्रसाद मौर्य पर धार्मिक भावनाएं भड़काने का आरोप है।
बीती 5 जनवरी को पंजाब दौरे पर गए प्रधानमंत्री narendra modi की सुरक्षा की चूक मामले की जांच सुप्रीम कोर्ट की बनाई गई कमेटी करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने आज इस मामले में सुनवाई की और रिटायर्ड जज इंदु मल्होत्रा की अगुवाई में चार सदस्यों की टीम गठित की। वहीं सुरक्षा में चूक पर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने फिर से congress को घेरा। ईरानी ने कहा कि अब पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक का सच सबके सामने आ गया है। स्मृति ईरानी ने कहा कि congress ने पीएम को जानबूझकर असुरक्षित रखा। इस घटना पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी बड़ा बयान दिया। सीएम शिवराज का कहना है कि पीएम मोदी की सुरक्षा कोई चूक नहीं है, ये पहले से स्पॉन्सर्ड थी, जिससे congress का चरित्र भी गिर गया। वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी पंजाब सरकार पर साजिश रचने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा, अपने पंजाब दौरे के दौरान पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक एक पूर्व नियोजित प्रायोजित साजिश थी। पंजाब सरकार ने प्रोटोकॉल का पालन नहीं किया। congress को देश से माफी मांगनी चाहिए। बता दें कि इस मामले में पहले ही पंजाब सरकार और केंद्र सरकार आमने-सामने आ गई थी। पंजाब सरकार और गृह मंत्रालय ने अपनी-अपनी एक टीम का गठन किया था। हालांकि बाद में उन दोनों ने एक दूसरे पर भरोसा नहीं होने की बात कही, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई और एक जांच कमेटी का गठन किया गया।
विधानसभा चुनाव 2022 के लिए सभी पार्टियों ने अपनी तैयारियों को तेज कर लिया है, तो ऐसे में बीजेपी ने भी अपने उम्मीदवारों पर मंथन करना शुरू कर दिया। आज बीजेपी कार्यालय में उम्मीदवारों पर मंथन किया गया। आपको बता दें कि आज पार्टी के शीर्ष नेता प्रभारी प्रहलाद जोशी, प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी समेत पार्टी के तमाम शीर्ष नेता उपस्थित रहे। बैठक समापन के बाद पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक ने कहा कि बैठक में विधानसभा वार संभावित उम्मीदवारों पर चर्चा की गई है। इसके साथ ही संगठन की मजबूती और आगामी विधानसभा चुनाव की रणनीति पर मंथन किया गया है। इस दौरान उन्होंने कहा कि पार्टी हाईकमान को हरी झंडी के बाद उम्मीदवारों की सूची भी जारी कर दी जाएगी।
Rajasthan पुलिस को मिली बड़ी सफलता, लूट के तीन आरोपियों को 48 घंटे में किया गिरफ्तार, वहीं एक नाबालिग को किया निरुद्ध, पड़ताल जारी। अजमेर जिले के किशनगढ़ में शराफा व्यापारी के साथ दिन दहाड़े लूट की वारदात के मामले में अजमेर एसपी ने 48 घंटे में खुलासा कर दिया और वारदात में शामिल तीन आरोपियों सहित एक नाबालिग को निरुद्ध किया। पुलिस आरोपियों से माल की बरामदगी को लेकर गहनता से पूछताछ में जुटी है। अजमेर एसपी विकास शर्मा ने मामले का खुलासा करते हुए बताया कि परिवादी मदनगंज निवासी पदमचंद जैन ने शिकायत दर्ज कराई कि वह सराफों का काम करता है। इस दौरान वह किशनगढ़ के कई व्यापारियों का सोना चांदी लेकर अजमेर जा रहा था। इस बीच रास्ते में तीन बाइक सवार बदमाशों ने झपट्टा मारकर थैला छीनकर फरार हो गए, जिसमें दो से तीन व्यापारियों को सोना चांदी का सामान व नकदी थी। मामले में पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर टीम का गठन किया गया और टीम को कार्रवाई के निर्देश दिए गए। अजमेर एसपी ने बताया कि टीम ने किशनगढ़ शहर के लगभग 200 सीसीटीवी कैमरों का बारीकी से चेक करते हुए मुखबिर की सूचना पर मदनगंज और स्पेशल टीम ने दबिश देकर तीन आरोपी अजमेर निवासी गोविंद सिंह उर्फ नानू, हेमंत सैनी, अर्पित उर्फ गुन्नू को गिरफ्तार किया है। वहीं मामले में एक विधि से संघर्षरत बाल अपचारी को निरुद्ध किया गया है। पुलिस गिरफ्तार किए गए तीनों आरोपियों से माल की बरामदगी को लेकर पूछताछ में जुटी हुई है। बीते दो दिन पहले मदनगंज किशनगढ़ में लूट का बनाया था व्यापारी को शिकार, 50 लाख से अधिक की कीमत के रखे थे जेवरात। पुलिस ने किया 48 घंटे में खुलासा। वहीं जेवरातों के बारे में लगाया जा रहा पता।
बीकानेर के होटल लक्ष्मी निवास में आयोजित हुई इन्वेस्ट समिट कार्यक्रम में वर्चुअली कई मंत्रियों ने शिरकत की। प्रभारी मंत्री लालचंद कटारिया, शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला, आपदा मंत्री गोविंद मेघवाल के अलावा उद्योग मंत्री शकुंतला रावत ने भी वर्चुअली संबोधन दिया। सभी मंत्रियों ने एक ही थीम रखी कि राज्य सरकार निवेशकों के प्रति सचेत है, कोशिश यही है कि उन्हें कोई दिक्कत ना हो। मुख्यमंत्री Ashok gehlot की तारीफ भी हुई। साथ ही साथ 84 एमओयू हुए तो 36 एलओआई किए गए। इनमें से सर्वाधिक फोकस रिन्यूएबल एनर्जी पर था। करीब 10,000 करोड़ के एमओयू इसी इंडस्ट्री को लेकर हुए हैं। साथ ही साथ फूड, एग्रो, हेल्थ के एमओयू भी किए गए हैं। जिला कलेक्टर नमित मेहता ने कहा कि हमारी कोशिश यही है कि निवेशक जो भी बीकानेर में आए यहाँ पर उसे किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो। कलेक्टर ने कहा कि बीकानेर हर तरह से निवेश के लिए मुफीद सिटी है। अन्य वक्ताओं ने भी इसी बात पर फोकस किया कि एयर कनेक्टिविटी से लेकर तमाम चीज़ें बीकानेर में मौजूद हैं। यहाँ का भुजिया पापड़ दुनिया भर में प्रसिद्ध है, तो ऐसे में उद्योग जगत में बीकानेर तेज़ी से अपनी जगह बनाए, इसीलिए ये मीट का आयोजन किया गया है। निवेशक जो भी हैं यहाँ की माटी से जुड़े हुए हैं, यदि वो यहाँ पर आते हैं तो स्वाभाविक तौर पर और फ़ायदा मिलेगा। कलेक्टर ने कहा कि जो एमओयू हुए हैं वो धरातल पर उतरेंगे ही, इससे स्वाभाविक तौर पर रोजगारों का भी सर्जन होगा। बताया जा रहा है कि करीब बीस हज़ार रोजगार जो है सृजित होंगे। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि आज की मीट के जरिए यही कोशिश थी कि इन्वेस्ट लाया जाए। हालांकि ये बात सही है कि कोरोना के बीच जिला कलेक्टर नमित मेहता ने एक चुनौतीपूर्ण टास्क लिया। हालांकि सभा स्थल पर, कार्यक्रम स्थल पर इस बात का पूरा ख्याल रखा गया कि कोरोना एडवाइजरी की पालना की जाए। हालांकि फोटोशूट को छोड़ दें तो वहां पर ऐसा नज़र भी आया।
कोरोना का मंजर केवल Rajasthan या भारत ने नहीं बल्कि पूरी दुनिया ने देखा है। पहली और दूसरी लहर में जिस तरीके से लोग मौत के मुंह में गए हैं, तीसरी लहर का खतरा सामने दिख रहा है और विशेषज्ञों ने कहा भी है कि ये बच्चों के लिए घातक हो सकता है। और ऐसे में जोधपुर जैसे Rajasthan के दूसरे बड़े जिले के अंदर प्राइवेट स्कूल खुला मिले, उसमें मासूम छोटे-छोटे बच्चे पढ़ते हुए मिले, टीचर्स वहाँ पर मिले, यूकेजी तक का स्कूल हो और ऐसे में खुद अभिभावक कहें कि कोचिंग पर बुलाया था, तो हैरानी वाली बात तो स्वाभाविक है। First India News को किसी अभिभावक ने जब सूचना की तो टीम मौके पे पहुंची, बच्चे भी मिले, शिक्षक भी मिले और जिस तरीके से कहा गया कि कोचिंग के लिए बुलाया गया, चार बच्चे तो हैं, ऐसे करके बातें खूब सारी सामने आई है। हालांकि अभी ये जांच का विषय है, क्योंकि संयुक्त शिक्षा निदेशक प्रेमचंद सांखला ने इस संबंध में अपने नीचे के जो अधिकारी हैं उनको जांच सौंप दी है। जांच में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन जिस वक्त First India News की टीम कवर कर रही थी उस वक्त कैमरे पर हमला बोल देना, अपशब्द का प्रयोग करना, कहीं ना कहीं एक तो चोरी और सीना चोरी दोनों बातें साबित होती है। कोरोना जैसा दंश हम झेल चुके हैं, ऐसे में सरकार कह रही है 30 जनवरी तक बच्चों को स्कूल नहीं भेजना है, तो आखिर उन मासूम को स्कूल क्यों लाया गया? बार बार कहते रहे कि ये टीचर्स के बच्चे हैं, तो टीचर्स के भी बच्चे हैं, तो बच्चे तो बच्चे होते हैं, सबको पता है कोरोना का खतरा है। इस बारे में पहले उन्होंने एक और बात अलग कह दी कि क्रैश है ये, तो क्रैश में जो माता-पिता नौकरी करने चाहते हैं उनके बच्चों को रखा जाता है। तो ऐसे में समझ में ये नहीं आता कि जब 50% की ही उपस्थिति सरकारी कार्यालय में है तो बच्चे वहाँ पे क्या कर रहे थे? एक भी सवाल का जवाब वो सही मायने में नहीं दे पाए। लेकिन जिस तरीके से राष्ट्र के चौथे स्तंभ के रूप में मीडिया की पहचान है, उस पर जिस तरीके से हमला किया गया, ये अपने आप में अशोभनीय भी है। जांच में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, लेकिन जो भी प्राइवेट स्कूल है या गवर्नमेंट स्कूल है, सरकार के नियमों की पालना नहीं कर रहे, उनके खिलाफ तो ठोस कार्रवाई होनी ही चाहिए, क्योंकि उन मासूमों ने क्या बिगाड़ा? अगर उनको कोरोना हो गया और अमेरिका उनका खतरा चल रहा है, मौत के मुंह में चले गए, तो इसका जिम्मेदार कौन होगा और जवाब कौन देगा?